तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung का जो Voice Recorder app होता है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट होने के बाद वहाँ पर क्या नए चेंजेस या बोल सकते हैं क्या नए फीचर को एड ऑन किया गया है, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको samsung voice recorder का नया अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में जाना है, वहाँ माई अपडेट्स में देखेंगे तो आपको अवेलेबल मिल जाएगा। ये जो अपडेट्स है आप देखेंगे इस अपडेट में क्या लिखा गया है, टच टारगेट इम्प्लीमेंटेशन। टारगेट से रिलेटेड यहाँ पर कुछ इम्प्लीमेंटेशन किए गए हैं, साथ में कुछ बग्स को यहाँ पर फिक्स किया गया है। नीचे की तरफ आएंगे तो ये अपडेट को कब रोल आउट किया गया है, सत्रह अगस्त को रोल आउट किया गया है, जो कि आठ एम बी का ये अपडेट है। तो मैं इसको कर लेता हूँ अपडेट। अपडेट होने के बाद देखते हैं इसमें क्या नया चेंजेस आया है। तो दोस्तों ये हो चुका है अपडेट। अपडेट करने के बाद मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से ओपन। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं करता हूँ पहले तो रिकॉर्डिंग। आप देखेंगे मैं यहाँ पर अपने जो भी बोल रहा हूँ यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रही है, सब यहाँ पर रिकॉर्ड होते जा रहा है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe करना ना भूलें। अब मैंने इतना लिख के यहाँ से कर लिया इसको स्टॉप, ठीक है, और मैंने इसको कुछ भी नाम दे दिया और यहाँ से बंद कर दिया। ये यहाँ पर सेव हो गया। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों क्या अपडेट था, इसमें क्या नया फीचर था, इसमें क्या दिया गया था, टच टारगेट इम्प्लीमेंटेशंस और कुछ बग्स को फिक्स किया गया था। वापस ओपन करा, लिस्ट में आया। अब मैंने यहाँ पर जो भी वॉइस बोली थी आप देख रहे होंगे ये चल रही है, ये यहाँ पर वॉइस चल रही है।
आप देखेंगे मैं यहाँ पर अपने जो भी यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रही है, सब यहाँ पर रिकॉर्ड होते जा रहा है।
तो यहाँ पर आपको टच जो इम्प्लीमेंटेशन है मेरे हिसाब से ये है, आप इससे अपने हिसाब से इसको कहीं भी इजीली एडजस्ट कर सकते हैं ताकि आपको इजीली वहां पर सुन सके जहां से आपको सुनना हो।
तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं,
टच इम्प्लीमेंटेशन मुझे हिसाब से इसमें यही वाला फीचर को ऐड ऑन किया गया है और मुझे यहाँ पर कुछ भी चेंजेस नहीं मिले। मुझे तो यही चीज़ लग रही है कि इसमें जो टच इम्प्लीमेंटेशन वाला ऑप्शन है वो यही है जिससे आप इजीली कहीं भी जाके मतलब कहीं भी टच करके वहीं से अपना प्ले कर सकें,
अब मैंने इतना लिख के यहाँ से कर लिया इसको
आप वहां से इसको प्ले कर सकें।
किया है तो प्लीज़ यार चैनल Subscribe करना ना भूलें।
तो मुझे तो यही वाला इसमें अपडेट लगा दोस्तों, आप देख रहे होंगे मैंने आपको बता भी दिया और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाली मेरी वीडियो पसंद आई होगी।
अब मैंने इतना लिख के यहाँ से कर लिया इसको।
तो thank you दोस्तों, ऐसी नई अपडेट के लिए अपने भाई के चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो रियल में पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें और अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो में कुछ कमी तो मैं डिसलाइक कर सकते हैं और आप मुझे Comment करके ज़रूर बताना कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। सबसे ज़रूरी चीज़, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी भी Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर Subscribe कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा लो ताकि मैं जैसे नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। और जिन्होंने मेरे चैनल Subscribe कर लिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो कर लेना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।